नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि छत्तीसगढ़ में एक और भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। साथ में एक ऐसा विभाग है जिसमें आज भर्ती होने वाले, जो आज बैठक होने वाली, उसमें भर्तियों से संबंधित विशेषकर बातचीत होने वाली है। साथ में नियमितीकरण को लेकर भी बातचीत होने वाली है। क्या है पूरा मामला देखेंगे। साथ ही साथ Swami Atmanand English medium school के संबंध में जो शिक्षक भर्ती हो रही है उसके संबंध में अपडेट देंगे। तो आप सभी बिल्कुल वीडियो को अंतिम तक देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे महत्वपूर्ण Swami Atmanand English medium school जो रायपुर में भर्ती निकला है उसका जो इंटरव्यू है उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे शहीद स्मारक या शासकीय अंग्रेजी माध्यम उत्कृष्ट विद्यालय फाफाडीह रायपुर में 25, 26, 27, 28 को यहाँ पे जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे पद बता दिया गया है। 25 तारीख को व्याख्याता हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, शिक्षक अंग्रेजी, सहायक शिक्षक अंग्रेजी, इनका इंटरव्यू है। 26 तारीख को व्याख्याता गणित, भौतिक, जीव विज्ञान, रसायन का है। 27 तारीख को शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक गणित, सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला, प्रधान पाठक प्रधान और कंप्यूटर शिक्षक। और 28 तारीख को व्याख्याता शिक्षक, सहायक शिक्षक, सहायक ग्रेड टू, ग्रंथपाल, शिक्षक गणित और सहायक शिक्षक हिंदी, इन सभी का इंटरव्यू रखा गया है। तो आप सभी पूरा डॉक्यूमेंट लेके आप वहां पहुंच जाइएगा, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण जो एक और भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है उसके संबंध में अगर मैं बताना चाहूँगा तो वो है कबीरधाम कवर्धा का, जो कि कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायालय का है। टोटल 9 पद है। अगर बात करें कौन कौन से पद है तो वाटरमैन, स्वीपर, चौकीदार के कुल 9 पद है। अगर हम बात करें यहाँ पे अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो याद रखिएगा पांचवी परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, लेकिन आवेदक की शैक्षणिक योग्यता अधिकतम कक्षा 12वीं तक मान्य होगी। उच्च शैक्षणिक योग्यता प्राप्त आवेदकों के आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। मतलब जो वास्तविक में 12वीं तक पढ़े हैं ना, उन्हीं लोगों को जो दिया जाएगा। अगर आप लोग ग्रेजुएशन कर लिए तो आप लोगों के जो एप्लीकेशन है उस पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। तो इस पर वही लोग फॉर्म भरेंगे जो वास्तविक में आठवीं मतलब पांचवीं पास है और मैक्सिमम बारहवीं पास है, तो उन्हीं लोग फॉर्म भरिएगा जो वर्तमान में अभी जो है ग्यारहवीं में है, बारहवीं में है या पढ़ाई छोड़ चुके हैं, मतलब बारहवीं तक करके पढ़ाई छोड़ दी है, तो उन लोग जो है इसमें फॉर्म भरेंगे, तभी उनका जो है मतलब उनको वही मान्य होंगे। अनुभव वालों को जो है प्राथमिकता, यहाँ पे अनुभव है अगर आपको तो आप वो प्रमाण पत्र जो है संलग्न कर सकते हैं इसमें।
इसके बाद अगर हम आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा मिनिमम 18 वर्ष है, मैक्सिमम जो है 35 वर्ष मतलब 30 वर्ष है, अधिकतम 45 वर्ष तक छूट दी गई है। इसके बाद आप सभी को अगर हम बात करें अं-, अंतिम तारीख जो है यहाँ पे 13 सितंबर 2022 तक शाम पाँच बजे तक जमा करना है, मतलब अभी भी आपके पास समय है, तो जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। बाकी इसकी पूरी जो जानकारी है आपको जो हमारे टेलीग्राम चैनल पे इसका पूरा पीडीएफ डाल दिया जाएगा, तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां जुड़ जाइए। अब रही बात बहुत ही महत्वपूर्ण बात, इस पर हमारे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे, सर एक बार नियम-, नियमितीकरण पर आप एक बार जो है विस्तारपूर्वक चर्चा करिएगा ताकि शासन और प्रशासन का ध्यान इस पर जाए। तो देखिएगा यहाँ पे अगर हम बात करें जो कि आज के एक न्यूज़पेपर में आया हुआ है कि राज्य में दस हज़ार एनएचएम कर्मियों का भविष्य अधर में। ये क्या है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन जिसको हम बोलते हैं एनएचएम के दस हज़ार से अधिक संविदा स्वास्थ्य कर्मियों का नियमितीकरण का इंतजार है और उनका आरोप है कि प्रशासनिक यहाँ पे प्रशासनिक अधिकारियों के अड़ियल रवैये से फाइलें ठंडे बस्ते में है। इसके चलते जो संविदा कर्मी है आक्रोश है। बता दें कि जो मंत्री है स्वास्थ्य मंत्री, उन्होंने इस पर नोटशीट चलाई थी 2020 से और संविदा कर्मियों को नियमितीकरण से जुड़े सभी बिंदुओं पर स्थिति स्पष्ट कर विभाग को भेजा था। इसके बाद भी उन यहाँ पे उनसठ करोड़ मतलब लगभग लगभग 60 करोड़ का वित्तीय भार आया ऐसा बताया गया है। इसके बावजूद अभी तक कोई भी निर्णय नहीं लिया गया। अगर हम बात करें राज्य स्तर पर कितने कितने स्वीकृत पद है और कितने रिक्त पद है, तो टोटल अगर हम बात करें तो राज्य स्तर पर अगर हम बात करें तो 47 पद, जिला स्तर पर 230 पद, विकासखंड पर 101 और सेवा प्रदाता पे 4000 पद यहाँ पे रिक्त है और यहाँ पे जो नियमितीकरण है वहाँ पे होगा ऐसा बताया गया है। अगर हम मंत्री जी की बात करें, स्वास्थ्य मंत्री की, तो उन्होंने कहा है कि एनएचएम कर्मियों की नियमितीकरण को लेकर मैंने पहले ही स्वीकृति देते हुए फाइल चला दी है, इसमें समिति बनाकर इसमें जुड़ी सारी कार्यवाही पूरी करने के निर्देश दिए थे। प्रक्रिया पूरी करने के बाद शासन द्वारा इस पर निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ पे पूरा बताया गया है कि कब कब फाइल चली, कितने बार चली और क्या है इसका। तो वर्तमान में देखिएगा नियमितीकरण पर्टिकुलर इसी विभाग की बात नहीं है। अगर हम बात करें विस्तारपूर्वक नियमित, तो देखिएगा कि नियमितीकरण, अ, तीन वर्ष से जो है अधर में लटकी हुई है। यहाँ पे अगर आंकड़े की बात करें तो लगभग डेढ़ लाख से दो लाख लोग जो है वो अभी नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। ग्यारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पे एक समिति भी गठित की गई थी जहां पे पचहत्तर हजार कर्मियों की जो सूची है, मतलब संविदा कर्मियों की सूची, वो शासन के पास आ चुकी है। चालीस प्रतिशत वेतन बढ़ाने पर हो सकता है इनका नियमितीकरण। और याद है आपको देखे होंगे, जैसे कि मैंने आपको विधानसभा सत्र में भी बताया था कि किस प्रकार से विपक्ष और विपक्ष का जो है इसी वजह से जो है घमासान होता है नियमितीकरण को लेके कि इस पर रिपोर्ट क्या आई, कितने कब आएगी और इसका नियमितीकरण कब किया जाएगा। हालांकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो छत्तीसगढ़ मध्यान्ह भोजन रसोईया संघ है वो भी जो है यहाँ पे आ, उनका भी जो वेतनमान है वो भी है। साथ में अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ अंशकालीन स्कूल सफाई कर्मचारी, वो भी जो है इस पर जो है कतार में है। तो अगर हम बात करें नियमितीकरण को लेकर पर्टिकुलर स्वास्थ्य विभाग नहीं, अन्य विभागों में भी जो है अंशकालीन हो गए या अन्य है, वो भी जो है नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है शासन प्रशासन इस पर ध्यान आकर्षण किया जाएगा और आने वाले समय में अब क्या निर्णय लिया जाएगा शासन और प्रशासन को, ये देखने वाली बात होगी। परंतु ये सभी कर्मचारी अपनी एक आस लगाए बैठे हुए हैं कि कब इनका नियमितीकरण किया जाए। अब रही बात इनका नियमितीकरण करने के बाद आगे क्या होगा, नई भर्ती कैसे होगी, नया भर्ती क्या होगा, अगर इन सभी को अगर हम नियमित कर देंगे तो फिर नई भर्ती कैसे होगी, इसका भी सवाल का जवाब शासन को देना पड़ेगा। फिलहाल ये तो हो गई आपकी नियमितीकरण का। नियमितीकरण के साथ साथ अगर हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करें तो जो है नैक ग्रेडिंग। याद रखिएगा, मैंने आपको विश्वविद्यालय के संबंध में बताया था कि बहुत सारे विश्वविद्यालयों में, लगभग सभी विश्वविद्यालयों में जो सरकारी है वहाँ पे बहुत सारे पद रिक्त हैं और इसी रिक्त पद की वजह से जो हमारे यहाँ ग्रेडिंग होती है, इस ये भी एक कारण है कि उनकी ग्रेडिंग कम होने का। वैसे तो कारण बहुत से हैं, लेकिन उन सभी कारणों में से ये भी एक कारण है कि जहाँ पे भर्तियों जो रिक्त पद है वो पूरी तरीके से फुलफिल नहीं हुए हैं। अगर हम बात करें जो विश्वविद्यालयों के खाली पदों की, तो रंग पंडित रविशंकर शुक्ल में 312 पद है, दुर्ग विश्वविद्यालय में 146, सरगुजा में तीन बस्तर में एक बिलासपुर में 142, खैरागढ़ में चौरासी और बिलासपुर में उनचालीस पद रिक्त है। तो लगभग सभी विश्वविद्यालयों में बहुत सारे पद रिक्त है और ये भी एक कारण है कि ग्रेड जो सिस्टम है हमारे छत्तीसगढ़ में, अगर हम बात करें तो नैक मूल्यांकन में प्रदेश के सात सरकारी विश्वविद्यालय फेल हो चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है और शासन प्रशासन को इस पर ध्यान देना चाहिए ताकि हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में भी जो ग्रेडिंग है वो अन्य प्रदेशों की तरह, अन्य प्रदेशों की तरह बोलना चाहिए आगे आए। फिलहाल ये हो गई आपकी नैक ग्रेडिंग के संबंध में और विश्वविद्यालय के संबंध में। इसके साथ ही एक बहुत ही शानदार मंडे पॉजिटिव न्यूज़ जिसको कहा जा सकता है कि आज जो है इसी के सब चलते, जैसा कि मैंने आपको स्वास्थ्य विभाग के नियमितीकरण की बात की या मैंने आपको स्वास्थ्य विभाग के संबंध में बताया, तो बहुत सारे लोग जो स्वास्थ्य विभाग के संबंध में पूछ रहे थे उनको यही बताना चाहूँगा कि आज यही एक विभाग है स्वास्थ्य विभाग, जिसमें स्वयं मंत्री जी आज यहाँ पे लिखा है, जैसे कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, स्वास्थ्य विभाग में बड़ी भर्ती की तैयारी, आज बैठक में होगी चर्चा। यहाँ पे बताया गया कि 22 अगस्त को 12 बजे से शाम 4 बजे तक मंत्रालय में बैठक रखी गई है और यहाँ पे बड़ी भर्ती की तैयारी की जा रही है। इस बैठक में प्रदेश के सभी मेडिकल कॉलेजों के डीन एवं अधीक्षक उपस्थित रहेंगे। इस संबंध में सभी मेडिकल कॉलेजों को पत्र लिखा गया है। तो जाहिर सी बात है कि आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही स्वास्थ्य विभाग के संबंध में बहुत अच्छी खबर आपको देखने को मिल सकती है। जो भी खबर आपको निकल के आएगी सबसे पहले हम आपको देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। फिलहाल एक मंडे पॉजिटिव न्यूज स्वास्थ्य विभाग के संबंध में था। आने वाले समय में इसी प्रकार से सभी विभाग और सभी विभाग के मंत्री बैठक लेंगे और जाहिर सी बात है आने वाले समय जो है चुनाव का है, तो जाहिर सी बात है।
भर्तियों का पिटारा खुलने वाला है। फिलहाल इसी पॉजिटिव न्यूज़ के साथ आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।